इसी के साथ आगे एक और इंपॉर्टेंट टर्म है फ्रेंचाइजिंग वर्सेस पार्टनरशिप बहुत सुना होगा। तो मैं आपको फ्रेंचाइजिंग के बारे में बताती हूँ। सिंपली कहे तो एक बड़ी कंपनी एक बड़े से अमाउंट के बदले आपको अपना नाम बेचती है। फिर सारा कंट्रोल उनके हाथ में रहता है। आप कहाँ पर स्टोर खोलेंगे, किसको हायर करेंगे, और यहाँ तक कि वो आपको ये भी बताएँगे कि आपको खुद के बिज़नेस में आपको क्या पहन करके काम पर आना है। ये उस कंपनी की तो सक्सेस मानी जाएगी जिसकी फ्रेंचाइजी आपने ली है। लेकिन क्या ये आपकी भी उतनी ही सक्सेस है? आप यहाँ सक्सेसफुल नहीं है। भाई, आपने तो सिंपली अपने लिए एक रेडीमेड जॉब खरीद ली है। तो फिर एक यूजलेस फ्रेंचाइजी से अच्छा है कि कोई पार्टनरशिप की जाए। लेकिन हाँ आपको यहाँ पर यह भी ध्यान रखना होगा कि आपका पार्टनर सोच समझ करके चूज़ करे। ये श्योर कर ले कि आपको इस पार्टनरशिप से क्या एक्सपेक्टेशन है, वरना इसके एडवांटेज कम, डिसएडवांटेज ज़्यादा होंगे। As a rule of thumb किसी भी पार्टनरशिप को one plus one plus three का रूल फॉलो करना चाहिए। मतलब ये कि दोनों पार्टनर जितना अकेले खुद प्रॉफिट कमाते हैं, साथ मिलकर के उनको एटलीस्ट 33 परसेंट ज़्यादा तो कमाना ही चाहिए। और इसी के साथ अब आगे जानते हैं एडवाइस। तो आपको कहना होगा नो थैंक्स। मतलब ये कि अनवांटेड एडवाइस और अननीडेड परमिशन का ध्यान रखिए। जब हमारे ऑथर ने खुद का बिज़नेस शुरू किया तो कई सारे लोगों ने उन्हें एडवाइस दी कि ये करो, वो मत करो, वगैरह वगैरह। ऑथर ने सबकी बात सुनी, अप्रिशिएट भी किया, मगर किया वही जो उन्हें सही लगा। तो असल बात तो ये है कि जिन लोगों को आपके काम के बारे में उतनी नॉलेज नहीं है, उन्हें इस बारे में कोई भी एडवाइस नहीं देनी चाहिए। लेकिन आप अपना बिज़नेस चलाइए, उन लोगों के जैसे मत बनिए जो लिटरल सेंस में तो बिज़नेस के मालिक है, लेकिन एक्चुअली में लोगों की बात सुनकर के अपने बिज़नेस के डिसीज़न लेते हैं। और इसी के साथ यहीं पर होती है ये समरी खत्म।